दोस्तों, आचार्य chanakya ने chanakya niti नामक ग्रंथ की रचना की थी। इस ग्रंथ का आज के समय में काफी महत्व देखा जाता है। कहा जाता है कि chanakya niti में मानव समाज से संबंधित लगभग हर समस्या का हल मिल सकता है। वैसे तो chanakya ने अपने नीति ग्रंथ में बहुत सी बातें बताई हैं, लेकिन यहाँ हम बात करेंगे महिलाओं को लेकर उनके द्वारा बताई गई नीतियों के बारे में। ऐसा कहा जाता है कि महिलाओं के स्वभाव को स्वयं भगवान भी नहीं समझ सकते, परंतु महिलाओं के स्वभाव में कुछ हद तक समस्याएं देखी जा सकती हैं। आचार्य chanakya ने इसी बात को समझते हुए महिलाओं के बारे में अपने विचार व्यक्त किए हैं। आचार्य chanakya कहते हैं कि जो भी व्यक्ति महिला के ये अंग पकड़ लेता है तो उसके जीवन में कभी भी दुख दरिद्रता नहीं आती। दोस्तों, वो कौन सा अंग है जिसे पकड़ने से पुरुष का उद्धार हो जाता है? इसके बारे में बताने से पहले मैं आपको बता दूं, आचार्य chanakya कहते हैं कि ऐसे स्त्री का पालन पोषण करने से सिर्फ दुख मिलता है। तो सबसे पहले हम जानेंगे ऐसी कौन सी स्त्रियां हैं जिनका पालन पोषण करने से हमेशा दुख मिलता है। आचार्य chanakya कहते हैं कि मूर्ख शिष्य को उपदेश देने पर, चरित्रहीन स्त्री का पालन पोषण करने पर, किसी दुखी व्यक्ति के साथ रहने पर कुछ भी नहीं मिलता है, केवल दुख ही प्राप्त होता है। जो स्त्री बुरे स्वभाव वाली है, कटु वचन बोलने वाली है और चरित्रहीन है तो उसे अवश्य ही छोड़ देना चाहिए। इसी प्रकार किसी नीच व्यक्ति से भी कोई व्यवहार नहीं रखना चाहिए। जो नौकर अपने मालिक की बात नहीं मानता है उसे कार्य से मुक्त कर देना चाहिए और जिस घर के आसपास सांप रहते हो वह कदापि नहीं रहना चाहिए। जो भी व्यक्ति इन बातों का पालन नहीं करता उसे मृत्यु के समान ही कष्ट भोगना पड़ता है। एक व्यक्ति को अपनी जरूरत के लिए धन बचाकर रखना चाहिए। धन से भी जरूरी अपनी पत्नी की रक्षा करनी चाहिए और स्त्री से भी ज्यादा स्वयं की रक्षा करनी चाहिए, क्योंकि अगर पति सुरक्षित रहेगा तभी उसका परिवार भी सुरक्षित रहेगा। आचार्य कहते हैं कि किसी पुरुष का पुत्र आज्ञाकारी हो और पत्नी वश में हो तथा धन की कोई कमी ना हो तो उसका जीवन बहुत सुखद होता है, अर्थात उसका जीवन किसी स्वर्ग से कम नहीं है। स्त्री की भूख पुरुष से 2 गुना होती है। स्त्रियों में शर्म यानी लज्जा पुरुषों से 4 गुना अधिक होती है। वहीं स्त्रियां पुरुषों से 6 गुना ज्यादा साहसी होती हैं, इसलिए उन्हें शक्ति स्वरूप भी माना जाता है।
तो चलिए दोस्तों, अब हम जानते हैं आचार्य chanakya ने कौन से अंग के बारे में बताया है जिसे पकड़ने से पुरुष का उद्धार हो जाता है। दोस्तों, हिंदू शास्त्र में दोस्तों हर महिला को लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है। कहा जाता है जो भी पुरुष सुबह उठते ही अपने घर की बुजुर्ग महिला या माता बहनों के पांव छूता है या उनके पांव दबाता है तो उसके ऊपर माता लक्ष्मी कृपा हमेशा बनी रहती है। ऐसे घरों में कभी भी माता लक्ष्मी रुष्ट होकर नहीं जाती। जिस घर में भी महिला का सम्मान होता है वहाँ माता लक्ष्मी हमेशा निवास करती हैं। तो दोस्तों, ये था मेरा आज का वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। तो आप हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए जय माता दी।